तो दोस्तों मार्केट ओपन हो चुकी है और मार्केट ने हल्का सा गैप डाउन ओपनिंग दी है। तो चलिए देखते हैं, थोड़ा सा प्राइस एक्शन बनने देते हैं, फिर उसके अनुसार ही हम ट्रेड लेंगे। जब तक सही प्राइस एक्शन कोई नहीं बनेगा तब तक हम ट्रेड नहीं लेंगे। तो वेट करते हैं, प्राइस एक्शन बनने देते हैं, फिर उसके बाद ही हम ट्रेड करेंगे। क्लोजिंग प्राइस के नीचे नीचे मार्केट काम कर रही है। निफ्टी तो चलिए दोस्तों थोड़ा नीचे आने देते हैं, फिर हम कॉल साइड में पोजीशन बनाएंगे और आपको फिर हम कारण बताएंगे हमने पोजीशन क्यों बनाई। चलिए हम यहाँ पे कॉल साइड में पोजीशन बनाते हैं, ठीक है। तो हमने यहाँ पे कॉल साइड में पोजीशन बना ली है। अब आपको कारण बताते हैं क्यों। देखिए मार्केट जैसी ही ओपन हुई तो यहाँ पे ये लेवल है सैंतालीस हज़ार पाँच सौ का। इस लेवल से मार्केट ने नीचे नीचे काम करना स्टार्ट किया, तो यहाँ पे आने वाले थे सेलर, ठीक है। और यहाँ पे आप निफ्टी देखिए, निफ्टी ने ये बाईस हज़ार का लेवल क्रॉस किया नीचे के लिए, तो इतनी तगड़ी सेलिंग देख के यहाँ पे सब सेलर आने वाले ही थे। और मार्केट को चाहिए एसएल, तो सबके एसएल होंगे ऊपर यहाँ कहीं पे, तो मैंने इसीलिए कॉल साइड में पोजीशन बनाई। अब देखते हैं क्या होता है, या तो प्रॉफिट होगा या लॉस होगा। इसमें भी ये क्लोजिंग प्राइस के नीचे नीचे मार्केट काम कर रही थी, तो यहाँ पे सेलर आने वाले ही थे। मुझे लग नहीं रहा था कि कोई बायर यहाँ पे काम करेगा, इसलिए हमने बाइंग साइड में पोजीशन बनाई है। देखते हैं क्या होता है, या तो प्रॉफिट होगा या लॉस होगा, जो कुछ भी होगा हम लेके चुपचाप निकल लेंगे। वैसे निफ्टी में बहुत ही ज़्यादा अच्छी पोजीशन बनाई जा सकती थी यहाँ पे कॉल साइड में। देखिए अब मार्केट निकल रहा है पुट साइड में, तो हमारा ऐसा हिट हो सकता है यहाँ पे। तो दोस्तों चलिए पोजीशन कट करते हैं। देखिए हमारा यहाँ पे एसएल हिट हो गया है, कोई दिक्कत नहीं, आज हमारा एसएल गया है। हम यहाँ पे कट करते हैं और हम सौ पॉइंट के एसएल के साथ यहाँ से निकल लेते हैं। तो चलिए मिलते हैं हम कल की पोजीशन में, कल देखते हैं मार्केट में क्या होता है।